सुधा की आदत थी कि वो हमेशा दिन में रोटी बनाती और रात में खिचडी और कुछ भी हो जाएं कभी डाल के साथ खिचडी कभी राजमा खिचडी कभी पुलाव के साथ खिचडी तो बनते ही बनते थे यही बार सुधा की साज सान्ती उसे रोक चुकी थी पर सुधा अपनी आदतों को बिलकुल भी नहीं बदलना चाहती थी बहु आज खाने में क्या बनाया है पापा जी खाने में आज मैंने खिचडी बनाई है आज फिर खिचडी बना लिए सुधा मेरे तो मुझे खाने का स्वाद भी चल लगया है मैं अब और रात में खिचडी नहीं खा सकती बहु कभी कभी बनाओ तो मैं थोड़ा खा भी लू एक काम कर बहू मेरे और इनके लिए तू रोटी ही बना दे मा जी अब आटा गूतना पड़ेगा और आटा गूता हुआ भी नहीं रखा है कोई बात नहीं बहू जो बनाया है तू वही दे दे सुधा ने खिचडी बनाई थी वही अपने सास ससुर के आगे परोस देती है काम करो मैं ही तुम्हें दो रोटी का आटा गूंद कर रोटी सेख देती हूँ फिर खा लेना सुधा के दिन में रोटी और रात में खिचडी की आदत दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही थी सुधा एक काम करो आज मेरे आफिस के छुट्टी है तो तुम चावल और छोले बना लो बहुत मन कर रहा है चावल और छोले खाने का अभी मैंने मतर आलो की सबजी और रोटी बना दिया है अब मैं कुछ और नहीं बनाओंगी वैसे भी मैं रात को राजमा खिचडी बनाने वाली हूँ मैंने पहले ही प्लान कर लिया था अब तुम मतर आलो की सबजी और रोटी खालो तुम सही हो, जब देखो अपनी मर्जी चलाती रहती हो, और मैं सोच रहा था कि मैं रात को आलू पराठा बनवाओंगा, तो हम राजमक खिचुडी का प्लैन बना कर बैठ गई अरे तो क्या हुआ, तुम जानते हो ना, मैं दिन में खिचुडी या चावल नहीं बनाती हूँ, मुझे बस खिचुडी पसंदे और वैसे भी मैं रात में ठकी हुई होती हूँ, इसलिए मैं रात को खिचुडी बनाती हूँ, मेरे से नहीं बन पाती रात में रोटियां अच्छा ठीक है, जो मन में आए वो करो, और मैं क्या ही कर सकता हूँ, जो बना के दोगी वो मैं खाई लूँगा राहुल बेटा, मुझे डॉक्टर के फास लेके चल, मेरे घुट्णों में बहुत दर्द हो रहा है मा जी अभी तो वैसे सब ठीक है, बस थोड़ा आप अपने खाने पीने का ध्यान रखिए, ठंडे चीजे कम खाईए मा जी जितना हो सके चावल कम कर दीजे, और दोनों टाइम बस रोटियां ही खाईए सुधा डॉक्टर ने मा को चावल और खिचरी खाने से मना किया है, तो तुम उनके लिए रात में आज से रोटियां बना के देना और वो कुछ दिनों तक ऐसा ही करती है, एक दिन सुधा अपने अलमारी के ऊपर से कुछ समान उतार रही थी, तभी उसका संतुलन बिगरता है और वो गिर जाती है गिरने की वज़य से उसके पैर में फ्रैक्चर हो जाता है और डॉक्टर उसे बेडरेस्ट बोलता है सुधा जब बेडरेस्ट पर थी, तो उसकी सास हमेशा उसके लिए उसके मन पसंद के खाने बना कर लाती उसका जो खाने का दिल करता उसकी इसास उसके लिए वो तुरंत बना के लाया करती थी सांती सुधा का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है और कुछ ही दिनों में सुधा भी ठीक हो जाती है फिर सुधा को अपने गलतियों का एहसास होता है माजी मुझे माफ कर दीजेगा मैं अपनी आलस की वज़े से हमेशा आप लोगों को रात में खिचड़ी खिलाया मुझे माफ कर दीजे माजी आगे से ऐसा नहीं होगा अरे सुधा बेटा कोई बात नहीं तुम तो हमारी बेटी जैसी हो बस तुम अपना ख्याल रहो और हमेशा खुश रहो बेटा पेर सुधा उस दिन के बाद से अपने सास ससर के लिए हमेशा रोटी बनाया करती और जो भी राहोल डिमान करता उसके हिसाब से वो खाना बना के उसी खिलाती थी अगर आपको भी हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो जली से वीडियो को लाइक और चैनल को सिस्क्राइब कर दीजिए